हेलो दोस्तों, JUSTDIAL के बारे में इस वीडियो में हम बात करेंगे। क्वार्टर थ्री के बहुत ही रिसेंट में नतीजे आए हैं, थोड़े से खराब नतीजे थे, इनफैक्ट प्रॉफिट कम हुआ था, लेकिन स्टॉक प्राइस आप देखेंगे बहुत ज्यादा बढ़ा हुआ है। आप देख सकते हैं 20 तारीख को 14% इसका स्टॉक प्राइस बढ़ा है, 114 पॉइंट बढ़ा है, 930 इसका स्टॉक प्राइस अभी आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ पर क्या हो रहा है, रिजल्ट्स इतने स्ट्रांग नहीं है, फिर भी JUSTDIAL का स्टॉक बहुत ही ऊँचा लेवल गया है। अब देखिए, इस पर कुछ ब्रोकरेजेस की जो राय है वो मैं पढ़ रहा था, तो वो मैं targets आपके साथ पहले शेयर कर देता हूं, फिर उसके बाद बिजनेस के बारे में मैं बात करूँगा। जैसे कोटक इंस्टीट्यूशनल, उन्होंने 970 का target दिया है और उन्होंने कहा है कि ओनरशिप में चेंज हो रहा है। अब ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो मैं आपको यहां पर बताता हूं। देखिए, ओनरशिप में चेंज का मतलब है अभी JUSTDIAL एक तरीके से रिलायंस के अंदर में आती है, मतलब रिलायंस रिटेल के, अ, जो है, रिलायंस रिटेल का यहां पर लगभग 67% हिस्सा है। आप यहां पर प्रोमोटर ग्रुप देख रहे हैं 77.66%, रिलायंस का यहां पर 67% ऑलमोस्ट यहां पर हिस्सा है। तो रिलायंस अभी इसके प्रोमोटर है। उसके अलावा फॉरेन इन्वेस्टर्स, डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स तो है ही, अगर आपके पास शेयर है तो आप इंडिविजुअल्स में आते हैं, आपके पास भी शेयर है। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज है, रिलायंस ने यहां पर जो है स्टेक लिया है, अ, JUSTDIAL का। वीकर देन एक्सपेक्टेड रिजल्ट, अभी मैं, मैं आऊँगा, नंबर्स बताऊँगा, थोड़े से खराब नंबर थे, लेकिन, अ, उन्होंने ये कहा है कि कंपनी अपने आप को ट्रांसफॉर्म कर रही है ट्रांजैक्शंस की तरह तरफ और उसमें टाइम लगेगा फ्रुक्टिफाई होने में। अगला target बहुत ही थोड़ा सा सरप्राइजिंग था, यूबीएस 1350 का target. उन्होंने कहा है कि सेल्स नेटवर्क को रैंप किया जा रहा है। मैं आपको दिखाऊँगा किस हिसाब से सेल्स का जो नेटवर्क है वो बढ़ा रहे हैं, उसके बारे में बताऊँगा। B to B, B to C में अपने एग्रेसिव प्लान्स उनके हैं और रिलायंस का सपोर्ट भी है JUSTDIAL को। तीसरा, सिटी 825 का target, वो न्यूट्रल है। वो कह रहे हैं कि एग्रेसिव ग्रोथ है, इंटेंट बहुत स्ट्रांग है कंपनी के, लेकिन अभी भी नंबर्स में वो सब नहीं दिख रहा है। क्वार्टर थ्री जो रिजल्ट थे इतने मजबूत नहीं आए हैं। अब जो मैं आपको बता रहा था सेल्स का जो फोर्स है, आप यहां पर देख सकते हैं सेल्स फोर्स, अ, क्वार्टर थ्री 2020 का जो क्वार्टर, क्वार्टर थ्री था, मतलब अक्टूबर से दिसंबर, अ, 2019, ठीक है, दो साल पहले 9873 था, ठीक है। अब ये जो था पिछले साल कम हुआ 8489। क्वार्टर टू में, अभी का जो क्वार्टर जुलाई से सितंबर 2021 में 6825, आप देख रहे हैं बिल्कुल क्लियर ट्रेंड दिख रहा है नीचे आता हुआ कि जो सेल्स की जो फोर्स है वो कम हो रही है। लेकिन क्वार्टर थ्री में देखिए 6825 से 8073, मतलब उन्होंने, एम्प्लॉयमेंट किया है, जॉब्स दिया है टेली मार्केटिंग में, फीट ऑन स्ट्रीट में। तो ये सब एक बड़ी चीज है। कंपनी कहीं ना कहीं एग्रेसिव एक्सपेंशन कर रही है, खर्चा कर रही है और कहीं ना कहीं वो रिजल्ट्स में भी दिख रहा है। दूसरी चीज, फोकस अभी JUSTDIAL का यूपीआई में भी है। जैसे पहले क्या था, सिर्फ आप कुछ सर्च कर, कर सकते थे, आपको कुछ चाहिए, कुछ घर में समझ लीजिए प्लम्बर बुलाना है या इलेक्ट्रिशियन बुलाना है तो आप सर्च कर पा रहे थे, लेकिन अब पेमेंट भी कर सकते हैं ऑनलाइन, उनको भी सपोर्ट दे सकते हैं। तो ये एक चीज है। अब नंबर्स की बात देखिए, नंबर्स में यहां पर सबसे पहले प्रॉफिट ही आपको मैं दिखा देता हूं। प्रॉफिट पिछले साल 49.9 मतलब 50 करोड़ था ऑलमोस्ट, और इस बार प्रॉफिट कम हुआ है 19.4 करोड़। जनरली इतना कम प्रॉफिट होता है तो फिर मार्केट आइडियली अगर एक्सपेक्ट नहीं कर रहा होता है पनिश जरूर करता है, बट मार्केट ने यहाँ पनिश नहीं किया है, ये थोड़ा सा सरप्राइजिंग था। आप रेवेन्यू देख सकते हैं कम हुए हैं 169 करोड़ से 159 करोड़, 6% रेवेन्यू भी कम हुए हैं। मार्जिन भी खराब हुए हैं 29.5% से 12.2%। तो कंपनी कहीं ना कहीं जो न्यू एज टेक्नोलॉजी कंपनीज है जो बहुत ज़्यादा मार्केट कैप्चर करने में फोकस कर रही है, कहीं ना कहीं उस डायरेक्शन में जा रही है, कहीं एग्रेसिव अपने एक्सपेंशन कर रही है, वहां पर मुझे लगता है वहां पर ज़्यादा प्लान कर रही है और रिलायंस का सपोर्ट उनके पास है। एक चीज बहुत ही जो पॉजिटिव है JUSTDIAL के केस में वो है उनका कैश। लगभग कितना साढ़े सात आठ हजार करोड़ के आसपास मार्केट कैप होगा और कंपनी के पास तीन हजार सात सौ करोड़ से ऊपर का कैश है। डेट फ्री कंपनी है और कंपनी के पास कैश भी है। ये एक बहुत बड़ा पॉजिटिव है। बट यस, अगर आप सिर्फ अभी के रिजल्ट्स को देख रहे हैं तो रिजल्ट्स खराब आए हैं, नो डाउट उसमें कुछ है नहीं। बट ब्रोकरेजेस, कुछ ब्रोकरेजेस फ्यूचर का बिजनेस देख रहे हैं कि अच्छा ग्रो करेगा और कुछ ब्रोकरेजेस देख रहे हैं कि एटलीस्ट ग्रो करने का, ग्रो करने के कुछ, कुछ साइन तो आए, अभी तक साइन आए नहीं है। मैनेजमेंट ने कहा है हम ये करेंगे, हम ग्रोथ करेंगे, सेल्स में स्ट्रेंथ हम लोग कर रहे हैं, इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, लेकिन कुछ ब्रोकरेज शायद वेट कर रहे हैं कि कुछ एटलीस्ट सिग्नल मिले। तो यहाँ पर एक स्पेशल सिचुएशन जैसा केस हो सकता है। यहाँ पर चीजें साउथवर्ड्स नीचे बाजू भी जा सकती है और ऊपर बाजू भी जा सकती है। बड़ा ही इंटरेस्टिंग टाइम रहने वाला है JUSTDIAL के केस में। नेट प्रॉफिट जो हमने देखा कम हुआ है, क्वार्टर टू में 33 करोड़ था, अभी इस बार 19 करोड़ हुआ है। मार्जिन ऑब्वियसली हमने देखा इस बार 12% के मार्जिन से मार्जिन भी कम हुए हैं। रेवेन्यू हम देख रहे हैं कम हो रहे हैं और इस बार भी आप देखिए क्वार्टर टू क्वार्टर थ्री में सेम टाइप की रेवेन्यू है 156 करोड़ और अभी भी 159 करोड़ के आसपास में दोस्तों। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीजें रही है। जेडी पे एक नई चीज है जहां पर वो डिजिटल पेमेंट सॉल्यूशन पर काम कर रहे हैं और वहां पर अभी फिलहाल फोकस कर रहे हैं जब आप जेडी पे के बारे में बात कर रहे हैं। ओवरऑल JUSTDIAL की अगर आप बात करें तो क्वार्टरली यूनिक विजिटर्स इस बार आप देखेंगे तो 14.27 करोड़ थे।
और इनफैक्ट क्वार्टर टू में ज़्यादा थे। और अगर आप देखें जब कोविड से पहले तो 15 करोड़ से ऊपर विजिटर्स आते थे, तो जितना ज़्यादा विजिटर्स आए इन कंपनीज के लिए उतना ही अच्छा होता है। ये था कोविड वाला जो बिल्कुल लॉकडाउन लग गया था ना दो हज़ार, दो हज़ार बीस में अप्रैल से जून, तो उस समय तो बहुत कम हो गया था क्योंकि उस समय में बिजनेस एकदम नहीं था। लेकिन उसके बाद से रिकवरी भी रही है, अच्छी खासी यहाँ पर रिकवरी भी है। ये एक इंपॉर्टेंट मैट्रिक रहेगा, बट फिलहाल ऐसा लग रहा है कि 14 करोड़ के आसपास जो है विजिटर्स हैं। तो हाई रिस्क स्टॉक है, उस पर कोई डाउट नहीं है। जो ब्रोकरेजेस हैं उनकी भी अलग-अलग राय है, कुछ न्यूट्रल है, कुछ बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है। तो उस हिसाब से अगर देखा जाए यहाँ पर किस हिसाब से मैनेजमेंट टर्न अराउंड कर पा रहा है विद सपोर्ट ऑफ रिलायंस, बहुत ही इंटरेस्टिंग रहेगा। और चूंकि डिजिटल में ऑलरेडी जस्ट, JUSTDIAL का एक बहुत बड़ा यहाँ पर बिजनेस है, अगर, अगर यहाँ पर टर्न अराउंड होता है तो एक बहुत बड़ा पॉजिटिव हो सकता है। अगर ना, ना कर पाए, क्योंकि कंपटीशन में इंडिया मार्ट भी है जिसको मार्केट ने अच्छा वैल्यूएशन दिया है, उन्होंने अच्छा बिजनेस भी किया है, तो इंपॉर्टेंट चीज़ रहेगी फ्यूचर में किस हिसाब से मार्जिन बढ़ रहे हैं, प्रॉफिट्स बढ़ रहे हैं, तो वो सब एक बिल्कुल वेट एंड वॉच रहेगा। तो बिल्कुल, अ, ये एक स्मॉल कैप की कंपनी है, तो उस हिसाब से आप जरूर ध्यान में रखिएगा कि यहाँ पर रिस्क बहुत ज़्यादा है और रिलायंस का यहाँ पर सपोर्ट है। ये एक चीज़ है जो थोड़ा सा इसके पॉजिटिव में जाती है। उम्मीद है आपको वैल्यू मिली होगी। आपके कीमती समय के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।